आज हम सीखने वाले कैसे आइमाउ रेंजर टू इस प्रोडाक को कैसे हम कॉन्फीकर करेंगे हमारे मोबाइल के अंदर और मैं एक तब प्रिसाइज श्टेप बताऊंगा श्टेप बाइश्टेप बाइश्टेप आप इस वीडियो को देखिए हिंदी लैंग्विज में बत आइमाउ के पीछे तो यहां पर आपको एधरनेट पोर्ट मिलता है इसके दूप आप वायरली आप कनेक्ट कर सकतो अपने राउटर के साथ में अगर आपका वायरलेस की जो फ्रिक्वेंसी है वह लो है और इस कामेरे तक नहीं कौच दिए तो इसके बाद में यहां पर आ और यह जो adapter मैंने connect किया है, यह adapter आपको साथ में मिलता है जब आप IMO का product खरीदते हो, यानि कि जब भी आप Ranger 2 product लेते हो, तो इसके साथ में मिलता है, तो यह एक wireless camera है, और हम इसे wirelessly connect कहेंगे हमारे router के साथ, ठीक है, so my dear friends, step by step बताऊंगो कैसे configure होता है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यह जो product है, इसे आपको reset करना है, यहाँ पर ऊपर करके आपको reset करना है, यहाँ पर आपको reset button मिलता है, ठीक है, so जब यह product चालो होता है, तो यह क्या हो रहा है, यह goal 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 goal, एक बार यह rotation लेता है, हम क्या करेंगे, हम इसे एक बार reset करेंग all right so now one two three four five six seven eight nine ten इस तरीके से आप प्रेस करके रखिए और एक बीप साउंड आएगा इसमें से tip all right so यह अब reset हो चुका है और reset होने के बाद में यहाँ पर LED indicator आपको red color दिख रहा होगा यहाँ पर आप देख सकतो यह जो red color का LED indicator है यह जब तक green नहीं होगा तब तक आपको configuration के लिए आगे proceed नहीं करना है all right so इसे green होने तक हम wait करेंगे all right so अगर आप देखोगे न तो IMO के ऊपर ठीक है मैंने एक bullet camera के ऊपर already video बनाया हुआ है ठीक है तो almost process same ही होती है जितने भी IMO के range of products है इसके ऊपर मैंने जितने भी अच्छा इसके ऊपर video q मैंने बनाया जब तक वो green हो रहा है तब तक मैं आपको एक एक चीज़ बताना चाहता हूँ that is कि मैंने playlist बनाया हुआ है आप देखोगे मेरे channel में तो उस playlist में मैंने CP plus का मैंने पूरी complete बताई हुई है उसके बाद में मैंने बताया है zebronics company का उसके बाद में मैंने MI का बताया हुआ है IMO का बताया हुआ है Higvision का बताया हुआ है ऐसे बहुत सारे brand का मैंने wireless camera आप configure कैसे होता है यह पूरा मैंने सिखाया है तो आप अगर उसमें से कोई भी brand का और सीखना चाहते हो तो उस playlist पे जाईए और वहां से सारा चीज आप step by step सीखे आल राइट सो नाव यहां पर आप देख सकतो यह जो color है वह अब हो चुका है green यहां पर देख सकतो green light blink हो रहा है अब मैं configuration करने के process पे आगे बढ़ सकता हूँ आल राइट सो अब हमें क्या करना है अब हमें mobile की और जाना है तो चलते है mobile की और configuration step by step सीखे तो अब हम आ चुके हैं हमारे mobile की और जैसे की आप देख सकते हो सबसे पहले आपको play store में जाना है और आपको डाउनलोड कर लेना है जो मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है आईवाओ करके आप वह डाउनलोड कर लीजी डाउनलोड करने के बाद में उसे आल राइट जभी भी आप ये installation करोगे make sure के आपका mobile data आप फिलाल के लिए बंद कर लीजीए और आपका mobile आपके wifi से आप connect कर लीजीए तो मैं यहाँ पर मैं क्या करूंगा यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर अपने wifi से इसे connect कर रखा है जैसे skill Mumbai से और मुझे इ data का कोई काम नहीं है अभी all right so मैं यहाँ पर देख लेता हूँ कितना percent हो चुका है all right so यह अभी install हो रहा है 71 परसेंट इसे जब तक इंस्टॉल आफ यह इंस्टॉल होचुका है अब हमें इसे open करना है open करने के बाद में बहुत easy step है जो permission मांग रहे हो permission देदो आप इसे get it कर दो उसके बाद में आप इसे allow कर दो अलाव करने के बाद इसे पर मिशन दे तो जो भी permission मांग है वो सारे permission आपको दे देने है all right so अब आपका आता है login credential अगर आप पहली बार इसी use कर रहें ठीक है IMO app को तो आपको इसमें अपना sign up करना पड़ेगा दव्वा के account ठीक है तो यहां पर आपको sign up करके option आता है यहां पर आप next करके आपका email id जो भी email id से आप register कर लो तो आपकी जो working email id होगी वही register करना कोई fake email id register मत कर ठीक है उसके बाद में आपका password जो भी आप बनाना चाहते हो बना दीजे तो मैंने already मेरा IMO app account है मैं उस account को login कर लेता हूँ और login करने के बाद में आपको मैं यहां पर दिखाता हूँ all right all right so मैंने login कर लिया है मेरे account में जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो मैं यहां पर अपने मेरा email ID है वो मैंने डाल कर यहां पर login कर दिया है और आपको फटा-पट से आप अपना email ID डाल कर उसमें आप login कर लेकिए अब क्या करना है यहां से आपका step number one चालूँ और देख सकतो आप right corner में आपको एक add button दिख रहा होगा कैमरी के पीछे एक barcode दिख रहा होगा यह barcode इस barcode को scan कर लेना यह जो barcode है यह और कुछ भी नहीं आपका serial number है तो वो मैंने scan कर लिया यहां पर अब scan करने के बाद में यह detail यहां पर आपको शो करेगा as model number आपका serial number इसे next करना है आपको next करने के बाद में अगे next करना है आपको next next करके इसे install कर लेना है अब यहां पर इस camera का अपना hotspot होता है उस hotspot में इसको connect करना है तो यहां पर मैं इसे connect कर रहा हूँ इसके hotspot में डाई डी ए पी जो लिखा हुआ है उस पे आप connect करिये after connecting अब यह बोल रहा है कि आपको क्या करना है like now you have to connect your router to your camera जाने कि आपका जो router का credential है वो यहां पर सर्च करना है जाने कि SSID क्या है आपका skill Mumbai तो मेरा यहां पर skill Mumbai है और इसका password input कर लेना तो फटा फट से मैं password router का input कर लेता हूँ और मेरा camera जो है मेरे router से connect हो जाएगा all right so यहां पर मैं password put कर देता हूँ all right so यहां पर मैंने password put कर दिया है अब मुझे next पे click करना है और मुझे wait करना है around 100 second ठीक है 100 second wait करना है यह connect हो रहा है आपका ठीक है मैं यहां पर आपको दिखाना चाहता हूँ यह green light जल रहा है और configuration चालू है इसका all right so इसे connect हो जाने दीजिए जब तक यह connect हो रहा है हमें wait करना होगा तो यह device add हो चुका है awesome my dear friends fantastic और यह हमारा device अब add हो चुका है बहुत simple step है hardly 2-3 step में आपका यह जो device है वो आपका connect हो जाता है all right so यहां पर आपका एक survey होता है जहां पर कि आप इस product को कहां पर use कर रहो आप front door पे use कर रहो यहां क्यार पे use कर रहो गाराज में यूज कर रहो वो आप select कर सकते हो तो मैं front door as a select कर सकता हो यहां तो फिर मैं यहां पर type भी कर सकता हो office as मुझे जैसा रखना है मैं वैसा रख सकता हो all right so यहां पर just hold on मैंने app को बंद कर दिया है all right so हम वापस से आ चुके है app के उपर यहां पर आप देख सकते हो next करना है again अच्छा यहां पर next करने के पहले आपको बोल रहा है region select करना compulsory है तो हमें यहां पर region select कर लेना GMT plus 530 date format आप DDMM YY रख दीजिए as it is उसके बाद में आपको next करना है next करने के बाद में यहां पर आप देखोगे तो यहां पर आपको home करके option आ रहा है इस home option पर आपको click कर देना है factory में आपने use कर रहे हो कहां पर use कर रहे हो वो आप अपने हिसाब से जहां पर use कर रहे हो वो एक survey ह है वो आप सी रेक कर सकते हो दन कर दीजिए आपका completely हो चुका है configure अब हमें later करना है हमें कोई cloud platform अगर खरीदना है तो यहां से हम खरीद सकते हैं बट फिलाल मैं later कर रहा हो और यहां पर आप देख सकते हो camera हमारा हो गया है ठीक है तो यहां पर मैंने start कर दिया है camera और यह दे plastic अनिबल करके इसे rotate कर सकता हो जैसे मुझे rotate करना है देख सकते हो मैं पूरे office में इसे इस तरीके से rotate कर सकता हो मेरे हिसाब से और राइट से इससे देख सकते हो इसके अंदर बहुत सारे functions होते हैं, इन functions के बारे में आप लोगों को पता ही होगा अगर आप इसे configure कर रहे हो, यहां पर आप देख सकते हो, यहां से मैं two way talk चालू कर सकता हो, तो यहां से मैं hello बोलूँगा, hello, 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 so इस तरीके से आप two way talk कर सकते हो, उसके बाद में यह यहां पर आप recording करना चाहते हो, तो यह मेरे mobile में यहां पर record चालू हो गया है, और इसे SEO हो जाएगा मेरे mobile के अंदर, उसके बाद में यहां पर आता है आपका camera capture, यानि कि यहां से आप ठिक capture कर सकते हो, ठीक है, real time, यानि कि real time की recording, real time का आपका photo, जो भी आपको store करना है, इन-built mic मुझे, अगर सुनना है, तो मैं यहां से सुन सकता हूँ, तो इस तरीके से आपको voice आना शुरू हो जाएगा, आप अपनी video quality को change कर सकते हो, अगर आपको 720p में monitor करना है, अगर आपको 1080p में monitor करना है, तो वो भी option आपको यहां पर मिल जाता है, alright, So, यहां पर आप देखोगे, तो ऊपर की ओर setting का option है, यहां पर एक important setting है, जो आपको हमेशा ध्यान में रखना है, जब भी आप इसे first time configure करते हो, that is, कि इसके अंदर एक option होता है, that is, the option is, let me find out, कहां पर गया वो option, yes, So, यह जो option है, जो option की मैं बात कर रहा हूँ, that is, image rotation, जब भी camera को आप इस तरीके से mount करोगे, तो आपको वो जो image है, वो आपको mobile के अंदर ultra दिखेगा, तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको image rotation को, आपको on करना है, alright, so, इस तरीके से on कर दीजिए, और आ इस video को लेकर आपको सिर्फ इतना ही बताना था, कि इसे कैसे आप अपने mobile के अंदर, आप इसे add कर सकते हो, alright, अगर आप इसके feature के बारे में, कैसे recording को on करना है, कैसे human detection को on करना है, कैसे motion detection को on करना है, इसके complete feature की, अगर आपको tutorial चाहिए, तो please आप मुझे comment में बता सकते हो मैं आने वाले video में, मैं आपको इसके complete feature के बारे में, आपको बताने वाला हो, कि कैसे आपको memory card insert करना है, क्योंकि इसमें memory card आप देखोगे, तो यहाँ पर insert होगा, यहाँ पर आपको memory card insert करने का एक option होता है, यहाँ पर आप देख सकते हो, तो इसके through, आप क्या कर सकते हो, अपने camera के अंदर आप record कर सकते हो, यानि कि आपके memory card के अंदर हो store होगा, ठीक है, so I hope कि आपको IMO configuration कैसे किया जाता है, पूरा setup एकदम step by step by step आपको समझ में आगे होगा, अगर इन setup के दोरान आपको कोई भी problem आता है, कोई भी option आपको नहीं समझ में आता है, प्लीज मेरे चैनल को, alright, awesome, great, fantastic, thank you so much, मिलते हम हमारे next video के अंदर, this is Lakshman, signing out for the day, bye-bye, see you in my next video.